नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Hari Gyan Okharam में। मित्रों और भाइयों बहनों माताओं, अगर आप वीडियो पर नए हैं तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो आइए शुरू करते वीडियो। चित्रकूट में श्री राम और सीता कुछ समय के लिए रहे थे। एक दिन श्री राम ने वनफूलों से कुछ आभूषण बनाए और सीता जी को पहनाया। उसी दौरान इंद्रपुत्र जयंत आया। उसे लगा कि भले ही महाविष्णु नर अवतार में राम हैं, लेकिन है तो मनुष्य ही। ऐसे में उस मूर्ख को शरारत सूझी और वह कौवे का रूप बनाकर आया और सीताजी के पैर में चोंच मार दी। वह श्री राम के बल की सीमा जानना चाहता था। जयंत की इस कुटिलता को देखकर श्री राम ने बिना क्रोध किए ही बस उसे दंड देने के लिए एक तिनका उठाया और जयंत की ओर लक्ष्य करके फेंक दिया। श्रीराम के हाथ से छूटे तिनके ने ब्रह्मास्त्र का रूप धर लिया और जयंत का पीछा करने लगा। जयंत ब्रह्मलोक गया, इंद्र के पास गया, शिवलोक गया, लेकिन किसी ने उसकी रक्षा नहीं की। पूरे ब्रह्मांड में जयंत जहां जाता, तिनका वहीं पीछा करते हुए पहुंच जाता। जयंत की इसी स्थिति का वर्णन करने के लिए तुलसीदास ने ऋषि दुर्वासा का उदाहरण लिया है। उन्होंने लिखा कि जयंत काफी डरा और निराश हुआ। उसका मन भय और त्रास से भर गया। उसकी स्थिति वैसे ही हो गई जैसे एक बार ऋषि दुर्वासा की हो गई थी, क्योंकि उनके पीछे श्रीहरि विष्णु का चक्र पड़ गया था। ऋषि दुर्वासा की इसी कथा को तुलसीदास ने एक पंक्ति में कह दिया है। वह लिखते हैं।